प्रॉब्लम्स में बात की जाए, डायबटीज के लिए रामबा नौशधी है, उसके इलावा जिन लोगों का मैटर असिडिक हो जाता है, यूरिन भी असिडिक हो जाता है, यूटी आई की प्रॉब्लम महलाओं में बहुत ज्यादा, यूरिनी ट्रैक इंफेक्शन, पीसी ओ आउडर मार्केट में आए हुए हैं, जिनके बहुत से साइड इफेक्ट भी है, क्यों ना ब्रेकफास्ट ही हम अपना चेंज करें, और इस तरीके से प्रोटीन डायट पर बना कर खाएं, थोड़ा रौ खाने से प्रहेज करें, और अलसर जिनको पेट में घाव है, वो लो प्राकरतिक चिंद सामें हमें बताएंगी के आहार का कितना मेहतन तो चलिए आज उनहीं से जागते हैं, नमस्कार। नमस्कार इससे पहले यदि अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल यूनीक फार्मिंग को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें साथ ही बैर आइकन भी दबाएं ताके आगे आने वाली वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे 80% प्राब्लम्स को डिजीज को अहार के द्वारा ही ठीक किया जा सकता है लेकिन कुछ लोग जो थरपी ले रहे हैं जड़ी बूटियां भी ले रहे हैं योग प्रणयम भी कर रहे हैं पर अहार को महत्व नहीं देते तो उनको इतना इजाफा नहीं मिलता प्राब्लम को ठीक हो गई है उसको improve करना बहुत जरूरी है alkaline और acidic दो तरह की diet होती है alkaline diet वह diet है जो कि हमें प्रकरती ने जिस रूप में दिए हम उसी रूप में ही उसे intake करें और acidic diet जैसे उबला हुआ खाना उबला इंदा वोज बाजरा का जिनको भीगो कर खाते हैं वह सब भी द्राइफ्रूट्स हो गए और उसके इलावा फ्रूट्स फल शाक सबजियां यह सब आपके अलकलाइन डाइट में आते हैं तो अलकलाइन डाइट और अशिडिक डाइट के महत्तव को समझेंगे तो आप डाइट थेर लेकिन आज के भौतेकवादी युग में संभाव नहीं है लेकिन अगर आप कोशिश करें तो उसको 50-50 की रेष्यो तो फिर भी कर सकते हैं कि 50% अलकलाइन रहे और 50% डाइट अपकी असिडिक हो जाए उसमें करेंगे क्या फिर उसमें यही करेंगे कि ब्रेक्फास्ट तो उसमें बात की जाए कि अलकलाइन डाइट में ब्रेक्फास्ट में क्या किया जाए उसके अंदर हम जो आपको यह रेस्पी डेमोस्टेट करने जा रहे हैं उस रेस्पी पर थोड़ा गौर से नजर रखिएगा उसको बहुत धान से सुनिएगा और देखिएगा कि यह आइ सके बनती है इसको हमने नाम दिया है tão roku टाइंगी ट्विस्टीं सेलिट टैंगे कोश्ट त्विस्टी सालेट मूनिगीे स्प्राउट जिसके अंदर हम ने यह मून के प्राउट लिये हैं उसके बाद हमने यह सभी तरीके का सैल एड जो आप देख पा रहे हैं जिसके उसके बाद हमने dry fruits, socked nuts जिसे बोलते हैं, यह हमारे सीसम सीड हैं, इसके अंदर और खरबूजे और खीरे के बीज हैं, और यह थोड़ी raisins है, किशमिश है, भीगी हुई, इसे dry fruits बोला जाएगा, यह हमारा onion है, यह हमारा हरा धनिया है, और यह grate किया हुआ पनीर, जो की richest source of protein है, तो यह सारी protein diet तियार हो रही है, protein diet लेने के लिए हमें सबसे पहले हम सप्राउट के, एक person के पीछे 50 gram sprout हमें लेना होता है, तो तीन लोगों के लिए हम 150 gram sprout इसमें add कर देंगे, इसमें हम इस तरह से salad मिक्स करेंगे, फिर इसमें हम थोड़ा सा पॉमिग्रेनेट, क्यों नमकीन और मिठे का टेस्ट स्प्राउट को बहुत ही यमी बना देगा, वो एड़ करेंगे, इसमें हम सॉक्ड नट्स, जिसमें की सीसेम सीड है, खरबूजा और तरबूज की गिरी है, किश्मिश है, यह एड़ कर देंगे, लास्ट में हम अनियन को एड़ करेंगे, और ल रिचेस्ट सोर्स ओफ प्रोटीन, जो लोग प्रोटीन के लिए बहुत सारे सप्लिमेंट ले रहे हैं, बहुत तरीके के पाउडर मार्केट में आए हुए है, जिनके बहुत से साइड इफेक्ट भी है, क्यों ना ब्रेकफास्ट ही हम अपना चेंज करें, और इस तरीके से प्रोटीन डायेट घर पर बना कर खाएं, मैं साल्ट हलका साल्ट डालूगी, पूरा दिन में एक परसन को दो से तीन गरम साल्ट लेना होता है, तो अगर कोशिश करें, ब्रेकफास्ट में आप साल्ट नहीं लें तो बहुत अच्छा सेंधा नमक, नमक के रूप में आपन देखेंगे आप कितनी टेस्टी और यम्मी, सच में टेस्ट कमाल का है, ये डायेट हमारी तयार हो गई, तो ब्रेकफास्ट के लिए मैं बतनाया, बड़ा ही मुझे देखने में बड़ा ही खुबसूरत लग रहा है, टेंगी, ट्विस्टी, सैलेड, इसका नाम ही इतना ख सब्सक्राइब कार जबन के लिए तो बहुत अच्छा है तो कि अगर आप ब्रेकफास्ट में जब आपके दिन के शुरुवात हो तो अगर प्रोटीन लेते हैं तो वह डाइजस्ट भी होगा, वह प्रोटीन को अगर आप रात को लेते तो जल्दी से डाइजस्ट नहीं हो तो कोशिश करें आप प्रोटीन से रिचेस्ट सौर्स है इसमें केल्शियम का रिचेस्ट सौर्स है ब्रिक्फरस्ट में और रही बात के किन बिमारियों पर काम करता है हाइपर एसीडिटी के लोग थोड़ा रॉख खाने से प्रहेज करें और अलसर जिनको पेट में घाव है वो लोक कमखाये हैं बगी सभी प्रबलम्स पर रामबार काम करती हैं मैं इसे ओषदी का नाम देती हूं सच में दिल से ये बात कहरी हूं जब हम इस फूड को लेते हैं तो पके हुए फूड में जितने टॉक्सिंस साथ में जाते हैं तो हमारी बोडी को उतनी ही मुनिटी लगानी पड़ती है उन टॉक्सिंस को बाहर निकालने के लिए इस फूड के द्वारा जब यह मूंग भीग जाता है और जब जर्मिनेशन ह प्रॉब्लम्स में बात की जाए डायबटीज के लिए रामबा नौशधी है उसके इलावा जिन लोगों का मैटर असीडिक हो जाता है यूरिन भी असीडिक हो जाता है यूटी की प्रॉब्लम महलाओं में बहुत ज्यादा यूरिनी ट्रैक इंफेक्शन और पीसी ओडी की नाश्ता अपने डेली रूटीन में शामिल करें इसके साथी जो एक समस्या जो महलाओं के आगे आती है बच्चों को लेकर बच्चे आसानी से जो भी हमें पताए कि यह हैल्दी है माओं को पता है लेकिन बच्चों को देना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि उन्हें वही च प्रलोभित किया जाए किस तरह से अट्रेक्ट किया जाए कि वह बाजार में पाउडर के डिब्बे जो आ रहा है जो आए जिम जाने के दौरान जो उन्हें दिये जाते हैं या फिर किसी भी तरीके के ओन लाइन देखते हुए जो वह बहुत सारी प्रॉब्लम का पारन बन यहीं तरह से टाने ट्विस्टी एक दिन अप उसमें पुरि के साथ फोड़ी खजोर की चटनी डालें जाए जाए गाए जाए जोड़ा को दीन अबरें फ्लेक्सिट रोस्ट कर तोड़ा था तालमकाना रोस्ट कर यह भुना चना रोस्ट कर ए इसमें मिलाएंगे तो रही और बच्चे भेलपूरी तो बहुत मज़े से खाते ही है तो जैसा कि दिंपल जी आपने बताया कि बच्चों के लिए इसे किस तरीके से अट्रेक्टिव बनाया जा सकता है कि बच्चे टेस्टी भी बने और बच्चे खा भी लें तो इसके साथ हम युवां के लिए भी जान चाहिए चाहे उसको ग्रेट करें चाहे पीसिस कट करें और उसके इलावा इसमें थोड़े अच्छे से डाल दें वालनुट्स डाल सकते हैं इसके अंदर और पनीर की तदा थोड़ी बढ़ा दें क्वांटिटी बढ़ा दें तो ये अच्छी केलरी वाली डाइट अपके अच्छी चीज बताया आपने के इसमें हम लोग कैलरी बढ़ाने के लिए बादाम का इस्तेमाल कर सकते हैं ड्राइफ्रूट्स और मिला सकते हैं पनीर की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं को कॉर नट इसमें एड़ कर बहुत अच्छी चीज थी जो युबाउं के दोस्तों अगर यह जानकारी भरी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आप डॉक्टर डिंपल से संपर करना चाहते हैं और चाहते हैं कि वह आपका डाइट प्लान बना कर दें तो हमने अपनी वीडियो में उनका नंबर भी दिया है आप सीधे उनसे संपर कर सकते हैं धन्यवाद